Hello my dear students, Hindi learning channel में आपका स्वागत है। आज आशिमा महाजन आपकी अध्यापिका लेकर आई है Sanskrit Nikita book class 7 का Ch 14। जी हाँ, Ch 14 है ग्राम्य जीवनम् के बारे में, यानी कि गांव के जीवन के बारे में आज हम इस पाठ में पढ़ेंगे। इस पाठ में बुक की एक्सरसाइज तो सॉल्व की हुई मिलेगी आपको, साथ में अनुवाद भी मिलेगा। ओके, अनुवाद को ध्यान से सुनिएगा, जो भी हिंदी ट्रांसलेशन है इसकी। चलिए देखें फटाफट। इस पाठ में बच्चों अधिकतर शब्द जो मिलेंगे अधिकरण कारक, यानी कि सप्तमी विभक्ति के, जिसके चिन्ह क्या होंगे, में, पर, ऊपर, ये सब। ओके, भारतवर्ष है कृषि प्रधान है देश है अस्ति। ध्यान से सुनिएगा, भारतवर्ष कृषि प्रधान देश है। अधिका जनता ग्रामेषु एव निवसंती। अधिका मतलब अधिकतर, जनता मतलब जनता, ग्रामेषु यानी कि गांव में, एव मतलब ही, निवसंती मतलब रहती है। ग्रामवासीना गांव के, या ग्रामीण कह सकते हैं, जना ग्रामीणा इति कथयन्ते। कहता है गांव में रहने वाले, ग्रामवासी है ना, तो गांव में रहने वाले जना मतलब लोगों को ग्रामीण ऐसा कहते हैं। इति का मतलब होता है ऐसा। ग्रामीणा नाम जना नाम दिनचर्या शोभना शिक्षा प्रदा च भवति। कहता है गांव में रहने वाले जो लोग हैं, ग्रामीणा नाम यानी कि गांव में ग्रामीण लोग जो हैं, उनकी जो दिनचर्या है, ग्रामीण ना नाम यानी कि ग्रामीण, जना नाम मतलब लोगों की दिनचर्या, शोभना मतलब अच्छी, शिक्षा प्रदा च भवती, च का मतलब और, तो पहले ले आएंगे, और शिक्षाप्रद होती है, यानी कि गांव में जो रहने वाले लोग हैं, पहली बात उनको ग्रामीण कहते हैं, फिर ग्रामीण लोगों की दिनचर्या अच्छी और शिक्षाप्रद होती है। ग्रामेषु यानी कि गांव में, ग्रामीणा जना प्रातः चतुर्वादने उत्तिष्ठन्ति, गांव में ग्रामीण लोग प्रातः यानी कि सवेरे, चतुर्वादने 4 बजे, उत्तिष्ठन्ति उठते हैं। ते शौचम वे शौच, स्नानम अन्यत् च आवश्यकम कार्यम कृत्वा स्वकीयेषु कार्येषु संलग्ना भवन्ति। वे शौच, स्नान और अन्यत् का मतलब अन्य, आवश्यकम कार्य, अन्य आवश्यक कार्य, कृत्वा मतलब करके, सब कार्य, सब कार्येषु आना चाहिए था वैसे तो यहाँ पर, सब कार्येषु यानी कि अपने कार्यों में, कार्येषु संलग्ना भवन्ति लग जाते हैं। डेली के जो भी उनके काम होते हैं वो क्या करते हैं, वे शौच, स्नान और अन्य आवश्यक कार्य करके अपने कार्यों में लग जाते हैं। ग्रामान परितः शस्य पूर्णानि क्षेत्राणि भवन्ति। गांव के परितः होता है चारों तरफ, शस्य पूर्णानि क्षेत्राणि भवन्ति। शस्य पूर्णानि क्षेत्राणि फील्ड फुल ऑफ ग्रेन्स यानी कि अनाज पूर्ण खेत। तो कहता है गांव के चारों तरफ फसल से भरे खेत होते हैं। नेक्स्ट पैराग्राफ, शस्य श्यामला वर्ड आएगा, ग्रीनलैंड जिसे हम कहते हैं। सर्वत्र शस्य श्यामला भूमि दृश्यते, सब तरफ हरी भरी भूमि दिखाई देती है। तत्र वहां, उद्यानेषु बागों में, बगीचों में, सुंदरानी पुष्पानी दृश्यन्ति, सुंदर फूल दिखाई देते हैं। ग्रामेषु गांव में, स्वच्छ वायु, साफ वायु, स्वच्छ वायु, शुद्धम दुग्धम शुद्ध दूध, शुद्धम घृतम शुद्ध घी, खाद्य वस्तुनि च प्राप्तानि भवन्ति, और खाने योग्य जो खाने की शुद्ध वस्तुएं हैं वो प्राप्त होती है। ठीक है, अतः इसलिए ग्रामेषु जीवनम गांव का जीवन, समीचीनम स्वास्थ्यम भवति, इसलिए गांव का जीवन वास्तव में स्वस्थ होता है। तत्र जना वहां, जना मतलब लोग, हष्टा पुष्टा बलवंता प्रसन्ना च भवंती, हष्ट पुष्ट बलवान यानी कि वहां लोग स्वस्थ बलवान एवं प्रसन्न होते हैं। ग्रामस्य जीवनम गांव का जीवन अति मनोहरम भवति, बहुत सुंदर होता है। वर्तमान ग्रामीणा विचारयन्ति, वर्तमान मतलब आज का टाइम, प्रेजेंट टाइम की बात हो रही है। आज के ग्रामीण विचारयन्ति विचार करते हैं। नगरेषु सुविधा अधिका संति, नगरों में अधिक सुविधा है। आज के गांव के लोग यही सोचते हैं ना, नगरों में ज्यादा फैसिलिटीज है। अतः इसलिए सर्वे नगरेषु एव निवसा निव, निवासम इच्छन्ति, सभी नगर में रहने की इच्छा करते हैं। तेभ्यम उनके लिए, संदेशम इदम ये संदेश है, केवलम धनम एव जीवनस्य आधारम ना भवति, केवल धन ही जीवन का आधार नहीं होता, अपितुम स्वास्थ्यम अपि भवति, बल्कि स्वास्थ्य भी होता है। कैसा लगा आपको ये पाठ बच्चों? गांव के जीवन की काफी प्रशंसा की गई है इसमें, और करनी भी चाहिए क्योंकि गांव के जीवन जितनी शुद्धता हमारे सिटीज में नहीं होती है, हमारे शहरों में नहीं होती है, है ना। चलिए, ये पाठ तो आपने पढ़ लिया, अनुवाद अच्छे से समझ लिया, आगे को आप देख लीजिए वर्ड मीनिंग्स। उसके बाद विशेषण और विशेष्य के बारे में बताया है। वाक्यों में विशेष्य के अनुसार लिंग विभक्ति वचन का प्रयोग विशेषण में किया जाता है। ग्रामवासीना जना ग्रामीणा कथयन्ते, इस वाक्य में जनाह क्या है विशेष्य, और ग्रामवासीना क्या हो गया विशेषण। इसी प्रकार शुद्धम जलम है, स्वच्छ वायु है, ये सारे इसमें शुद्ध हो गया विशेषण, जलम हो गया विशेष्य, स्वच्छ हो गया विशेषण, वायु हो गई विशेष्य। सप्तमी षष्ठी विभक्ति का प्रयोग है, यानी कि संबंध के अर्थ में षष्ठी विभक्ति होती है, काके की रारे री जहां लगा हो। खेद पूरन स्मरण अर्थ का धातु के साथ कर्म में षष्ठी विभक्ति होती है। समूह में कोई ग्रुप होता है उसमें एक क्रिया को छांटने के अर्थ में, अर्थात जिससे छांटा जाए उसमें षष्ठी सप्तमी दोनों विभक्तियां होती है। अधिकरण में मोस्टली सप्तमी विभक्ति होती है। विषय में, बारे में, अर्थ में, समय बोधक शब्दों में समय भी सप्तमी विभक्ति का ही प्रयोग होता है। फिर एक क्रिया के बाद दूसरी क्रिया होने पर पहली क्रिया में कौन सी विभक्ति है? सप्तमी विभक्ति।
सलगन और चतुर अर्थ वाले शब्दों में सप्तमी विभक्ति होती है। नीचे एक टेबल दे रखा है जिसमें पुल्लिंग अकारांत, नपुंसकलिंग अकारांत, स्त्रीलिंग आकारांत के शब्द दे रखे हैं, जिनकी विभक्तियां एक वचन, द्विवचन, बहुवचन में आपको दे रखी हैं। चलिए आगे पढ़ती हूँ। आगे है आपकी एक्सरसाइज वर्क, जिसका बच्चों को बेसब्री से इंतजार रहता है। तो आ गई आपकी एक्सरसाइज, ध्यान से समझ लीजिए अब इसको। सबसे पहला क्वेश्चन आपसे पूछा गया, answer the following question in Sanskrit. Bharat कीदृश देशः अस्ति, भारत कैसा देश है? तो आपको पता है भारत कृषि प्रधान देश है, तो भारत कृषि प्रधान देश है अस्ति। केशाम जना नाम दिनचर्या शोभना भवति, कहता कैसे लोगों की दिनचर्या सुंदर है? तो गांव के लोगों की। तो आंसर केशाम की जगह लिख देंगे ग्रामीणा नाम दिनचर्या शोभना भवति। और अगर ग्रामीणा नाम दिनचर्या शोभना भवति आ जाए तो क्वेश्चन बनाना हो तो ग्रामीणा नाम की जगह केशाम लगा देंगे हम, ठीक है। ग्रामेषु कानी कानी शुद्ध वस्तुनि प्राप्तानि भवन्ति, गांव में कहता है कौन कौन सी शुद्ध वस्तुएं प्राप्त होती हैं? तो ग्रामेषु शुद्धम दुग्धम शुद्धम घृतम शुद्धानि खाद्य वस्तूनि च प्राप्तानि भवन्ति, ठीक है। केषु समीचीनम स्वास्थ्यम भवति, कहता कि किसका जीवन स्वास्थ्यदायक ज्यादा होता है, गांव में रहने वालों का या फिर नगर में रहने वालों का? तो आप क्या लिखेंगे? गांव में रहने वालों का, यानी कि ग्रामेषु जीवनम समीचीनम स्वास्थ्यम भवति। वर्तमान में ग्रामीण क्या सोचते हैं? तो वर्तमाने ग्रामीण विचारयन्ति नगरेषु सुविधा अधिक भवन्ति, अधिका सन्ति, ठीक है। क्वेश्चन नंबर टू में आगे बढ़ती हूँ। क्वेश्चन नंबर टू में आपको उचित शब्द चुनना है इसमें से, रिक्त स्थान में से। तो चंद्रस्य प्रकाशम शीतला भवति, जब चंद्रस्य है, चंद्र का प्रकाशम, प्रकाशस्य शीतला भवति, तो आंसर प्रकाशम होगा या प्रकाशस्य होगा? प्रकाशस्य का मतलब होता है प्रकाश का, तो यहाँ पर प्रकाशम यानी कि चंद्रस्य, चंद्र का प्रकाश शीतल होता है, तो प्रकाशम is the right option. Bharat के सैनिक वीर है, तो भारत के सैनिक ज्यादा है, बहुवचन है, इसलिए वीराह आ जाएगा, वीर नहीं आएगा, एक बंदा नहीं है यहाँ पर। भ्रमरा कमले गुजंती, अब भ्रमरा है कमल पर नहीं कमल में, तो भंवरे जो है वो कमल में गूंजते हैं, तो यहाँ पर क्या आ जाएगा? भ्रमरा कमले गुजंती, कमलेशु नहीं, ओके। जना सरोवरे स्नानयन्ति, लोग सरोवर में स्नान करते हैं, तो जना सरोवर में, सरोवरे स्नानयन्ति। तत्र वृक्षेषु वानरा वसन्ति, वहां वृक्ष पर वानर हैं, ठीक है, वानर एक नहीं है, बहुत सारे वानर है, इसलिए वानराहा। पुल्लिंग शब्दों के षष्ठी विभक्ति के उचित रूपों द्वारा रिक्त स्थान की पूर्ति करनी है। मातुल की एक वचन क्या होगा? मातुलस्य, मातुलेयो, मातुला नाम। आगे देखेंगे तुरंग, तुरंगस्य, तुरंगियो, तुरंगा नाम। अजय, अजस्य, अजयो, अजानाम। आपको रमा की विभक्ति याद है?
रमा की विभक्ति अगर आपको याद हुई तो आप इसको वैसे देखते जाइए। राम की विभक्ति याद है आपको? नर, नरस्य, नरयो, नरानाम। ठीक है, आगे देखिए स्टूडेंट्स, आपकी अगर देखा जाए बुक्स में कुछ विभक्तियां दे रखी होंगी, अगर आपने आज तक पढ़ी होंगी या नहीं पढ़ी होंगी I don't know. तो ये विभक्ति जो है ना, ये विभक्ति चल रही है 84 पेज पर। किसकी तरह? एक मिनट, आपकी विभक्ति अगर देखें हम तो गुरु की विभक्ति की तरह भी चल रही है ये विभक्ति आपकी, ठीक है। हाँ, गुरु की विभक्ति की तरह चल रही है, यानी कि उकारांत के रूप आप एक बार स्टडी जरूर कीजिएगा। चलिए आगे बढ़ती हूँ। मातुल है ना, उकारांत की विभक्ति है ये, तो ध्यान से देखिएगा इसमें तुरंग में भी उकारांत, ठीक है। अजय नरा तो आपको पता ही है। चलिए आगे बढ़ती हूँ। स्त्रीलिंग शब्दों की षष्ठी विभक्ति के उचित रूपों द्वारा रिक्त स्थान की पूर्ति करनी है। अब स्त्रीलिंग रूप है, पहले तो आपके रूप कौन से हो गए थे बच्चों? पुल्लिंग शब्दों की षष्ठी विभक्ति के रूप हो गए थे। अब उसने कहा है स्त्रीलिंग शब्द, उसकी षष्ठी विभक्ति के उचित रूप। तो पीछे मैंने रमा जब बोला था वो रमा नहीं था, वो उकारांत इस पुल्लिंग के रूप थे, ठीक है। अब देखेंगे हम स्त्रीलिंग शब्द ललना, एक वचन उसका ललनाया, ललनेयो, ललना नाम, नाम के साथ विसर्ग नहीं आनी, हटा दीजिए, ये गलत लग गई है। खटवा, खटवाया, खटवेयो, खटवा नाम। वसुधा, वसुधाया, वसुदेव, वसुधा नाम। याचा, याचाया, याचायो, याचा नाम, ठीक है। नपुंसकलिंग शब्दों के षष्ठी विभक्ति के उचित रूप भी आ गए आपके। नियनम, तो षष्ठी विभक्ति है नियनस्य, नियनयो, नियना नाम। कुसुमम, कुसुमस्य, कुसुमयो, कुसुमा नाम। आकाशम, आकाशस्य, आकाश्यो, आकाशा नाम। और अस्त्रम, अस्त्रस्य, अस्त्रयो, अस्त्रा नाम। षष्ठी विभक्ति के उचित रूप भरने हैं यहाँ पर, ठीक है। सारी लाइन सिक्स लाइन जो चलती है वो चलानी है आपको। आगे देखेंगे। अब है अधोलिखिता नाम वाक्य नाम संस्कृति अनुवादम करो। तुम सब गांव के छात्र हो और तुम सबकी संस्कृत आपको पता है यूयम होता है, और यूयम के साथ क्या लगता है? स्थ। तो यूयम ग्रामीण छात्राः स्थ, वृक्षों पर वृक्षेषु बंदर बैठेंगे। शाखा मृगा स्थास्यन्ति, वानराह भी लिख सकते हैं, लेकिन इसने ये ना शाखाओं पे रहने वाले जानवर के लिए यूज कर लिया शाखा मृगा। मैं प्रकाश में पढ़ता हूँ, अहं प्रकाशे पठामी। हम देश की रक्षा करेंगे, वयम देशस्य रक्षम करिष्यामि। या रक्षी श्यामा एक साथ भी हो सकता है, जरूरी नहीं करिश्यामा अलग लगाएं और रक्षम अलग लगाएं, रक्षी श्यामा एक ही बार में लिख सकते हैं आप। मोहन का नौकर, मोहनस्य सेवक है, खाना बनाता है, भोजनम पचती, ठीक है, नौकर एक है इसलिए पचती, और प्रेजेंट टेंस है ये, लट लकार है।
अब वृक्षों पर बंदर बैठेंगे, ये फ्यूचर टेंस था, इसलिए यहाँ पर स्थास्यति स्थास्यते और ज्यादा के लिए क्या आ गया, स्थास्यन्ति। ओके, मैं प्रकाश में पढ़ता हूं, अहम प्रकाशे पठामी, एक वचन के लिए आया ये। हम देश की रक्षा करेंगे, ये फ्यूचर टेंस है, वयम देशस्य रक्षम करिष्यामि। बहुविकल्पीय प्रश्न पूछे गए हैं। भारतवर्ष कैसा, भारतवर्ष जो है कृषि प्रधान है, तो फर्स्ट ऑप्शन है राज्य, प्रांत है, देश है, कोअपि नास्ति। तो भारतवर्ष कृषि प्रधान देश है, इसलिए देश ऑप्शन सही है। गांव में क्या प्राप्त होता है हमें? पहली ऑप्शन है स्वच्छ वायु, शुद्धम दुग्धम धृतम च, शुद्ध खाद्य वस्तुनि और उपयुक्त सर्वानी। वैसे तो उपयुक्त सर्वानी इसका आंसर होना चाहिए था, क्योंकि स्वच्छ वायु मिलती है, शुद्ध दूध मिलता है, शुद्ध घी मिलता है, शुद्ध खाने योग्य वस्तुएं मिलती है। तो शुद्ध खाद्य वस्तुनि की जगह पर आप टिक करेंगे उपर्युक्त सर्वानी, यानी कि घ option, last option is the right option आपका। ओके, और अगर तीन ऑप्शन आती हैं, तीन ऑप्शन तो आ ही नहीं सकती, आएंगी तो चार ही, और लास्ट वाली ऑप्शन ही सही होनी चाहिए उसमें, और वो होगी उपयुक्त उपर्युक्त सर्वानी, सारे ऊपर दिए हुए सारे। ओके, तो यहाँ पर आपका पार्ट 14 खत्म होता है। अगला जो भी चैप्टर चाहिए होगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। ये मैंने अनुवाद दे दिया है आपको रिटर्न में, जहां पर भी स्पेलिंग मिस्टेक आपसे होती है कृपया इसे फॉलो कर लीजिए और देख लीजिए, ताकि आपसे कोई भी मिस्टेक होनी ना पाए कॉपी पर और टीचर भी आपको ना डांटे। ओके स्टूडेंट्स, यहाँ पर मेरा पाठ खत्म होता है। इसके बाद आपको जो भी चैप्टर चाहिए होगा बस कमेंट बॉक्स में दे दीजिएगा, थोड़ी देर लगेगी पर दूंगी ज़रूर। Okay students, good bye everyone.